तो स्वागत है भाई आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने चैनल केपीएम फैंटेसी एक्सपर्ट पर। और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कवर करने वाला हूं जो युगांडा मेंस कबड्डी लीग है, इसका भाई जो आज के दिन का पहला मैच और टूर्नामेंट का इकसठवां मैच जो कि खेला जाएगा superior club versus sharks kabaddi giants के बीच में। अब इन दोनों ही टीम्स की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक कंप्लीट देख लीजिएगा और वीडियो का कोई भी पार्ट आपको स्किप नहीं करना है, अदरवाइज भाई इसमें आपका ही लॉस होने वाला है। लेकिन अगर आप वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक कंप्लीट देखते हो तो इजीली आप इस मैच में काफी शानदार विनिंग करने वाले हो। तो वीडियो को देखने आ गए हो ना तो स्टार्टिंग से लेकर एंड तक देख लीजिएगा। वहीं अगर बात करें भाई इस मैच की तो मैच काफी इंटरेस्टिंग है। सबसे बड़ी बात भाई क्या है कि यहाँ पर आपके लिए जो ग्रैंड लीग है वो लगी हुई है भाई सीधी सीधी पचास लाख की। तो अगर आप इस जीएल में जाना चाहते हो तो भाई आपको सिर्फ एक काम करना है, वीडियो को लाइक करना है, क्योंकि अगर आप वीडियो को लाइक वगैरह करोगे, सपोर्ट दिखाओगे ना, तभी यार जीएल टीम बनाने का मन करेगा। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और दूसरी बात, जो भी मेरी जीएल की टीम्स होंगी, मैं मैक्सिमम आपको छह जीएल की टीम देने वाला हूं। तो जीएल की टीम्स के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि जो जीएल ग्रैंड लीग की टीम होंगी ना वो आपको सिर्फ और सिर्फ टेलीग्राम पर मिलेंगी। इसका सिंपल सा रीजन मैं आपको बता देता हूं कि अगर यहां पर देखिए ग्रैंड लीग में की टीम में अगर यहां पर दे दूं और मान लो एक या दो प्लेयर नहीं खेलते रहे टीम्स में, तो फिर आपकी सारी की सारी छह की छह टीम खराब हो जाएंगी, ठीक है। तो इसीलिए बोल रहा हूं अभी मैं यहां पर टीम बना के नहीं दिखा सकता, क्योंकि यहां पर हमें पता ही नहीं है कौन से प्लेयर खेल रहे हैं कौन से नहीं खेल रहे। तो लाइनअप्स आउट होने के बाद आपको मैं टेलीग्राम पर टेलीग्राम पर आपको जो ग्रैंड लीग की टीम है ना वो सारी पोस्ट कर दूंगा, ठीक है। अब चलिए भाई बात कर लेते हैं यहाँ पर मैच के बारे में कि कौन सी टीम की क्या कुछ यहाँ पर परफॉर्मेंस रही है और कौन सी टीम हमारे लिए इस मैच में ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी। तो स्टार्ट करते हैं भाई यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट्स टेबल से। तो एक बार पॉइंट्स टेबल पर नजर डाल लेते हैं। तो यहाँ पर अगर बात करें तो आप देखिए जो सबसे पहले सुपीरियर क्लब देखते हैं, ठीक है। तो सुपीरियर क्लब की बात करेंगे तो यहाँ पर सुपीरियर क्लब की टीम नंबर छह पर है, ग्यारह मैच में से पांच मैच जीते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हो इन्होंने छह मैच हार रखे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्लियर स्कोर डिफरेंस दिख रहा होगा कि माइनस पचपन का स्कोर डिफरेंस है। लेकिन जो शार्क्स कबड्डी जायंट्स है ना, इन्होंने बारह में से तीन मैच जीते हैं और भाई आठ मैच हारे, जबकि एक मैच नो रिजल्ट में रहा था, इनका टाई हो गया था। तो यहाँ पर अगर बात करें तो ये नंबर सात पर है, तो बिल्कुल छह सात नंबर की टीम है, लेकिन स्कोर डिफरेंस में एक बड़ा डिफरेंस है, तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। अब चलिए भाई बात करते हैं मैच के बारे में कि मैच का आपके लिए कौन सा इंपॉर्टेंट रहेगा और क्यों इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। प्लेयर आपके लिए कितने इंपॉर्टेंट रहेंगे और कौन से प्लेयर्स को आपको किस हद तक ट्राई करना है, स्मॉल लीग में कौन से प्लेयर, ग्रैंड लीग में कौन से प्लेयर, सारी चीजें बताने वाला हूं। तो सबसे पहले बात करेंगे भाई यहां पर सुपीरियर क्लब की। अब इनकी तरफ से लास्ट मैच में आई निगरबानों ने वापसी की है, एज ए सब्सटीट्यूट लिस्ट में आया था और यहां पर आप देख सकते हो एक सौ आठ पॉइंट देके गया और लगातार अच्छा खेलता है भाई बंदा, बहुत ही शानदार प्लेयर है यार। आप यहां पर देखिए तेरह टच पॉइंट, एक बोनस पॉइंट, इसके अलावा टैकल इनका एक भी कामयाब नहीं रहा, टैकल में ज्यादा गए भी नहीं थे।
लेकिन यहाँ पर देखिए इससे पहले एक मैच में खेले थे और उसके बाद भाई यहाँ पर लगातार सब्सटीट्यूट में रहे थे, रह रहे थे, यहाँ पर भी एज ए सब्सटीट्यूट आए थे और उसके बाद भाई यहीं पे आए। और मैंने क्लियरली बोला था कि जिस दिन ये starting 7 में रहेगा मैं जरूर ट्राई करूंगा, और अब उम्मीद है कि इस मैच में starting 7 में रहेगा, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। आपके लिए अगर starting 7 में रहता है तो मस्ट पिक हो जाएगा ये प्लेयर। अगर यहाँ से बात करें यार तुमुसुजा की, तो लास्ट मैच में ठीक ठाक सी परफॉर्मेंस है, जीएल मिनी जीएल के लिए ज़्यादा अच्छे रहेंगे, स्मॉल लीग में आप ट्राई ना करो तो ज़्यादा अच्छा। एस मुटेबी की बात करें तो कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं थी, जीएल मिनी जीएल में ट्राई कीजिएगा। के किम्बुगवे लगातार लास्ट के दो मैचों से फ्लॉप रहे, लेकिन अच्छा प्लेयर है, बेहतरीन प्लेयर है, आपके लिए इंपॉर्टेंट साबित हो सकता है। और मेन क्या रीजन है इसको लेने का कि इसका ऑलराउंडर खेल है ना, ये हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। तो इसीलिए बोल रहा हूं कि इसको आप अपनी टीम में 101% लेकर चलिएगा। बात करें अगर ऑलराउंडर सेक्शन में तो एस गोम आपको दिखेगा। अब यहाँ से सिर्फ एस गोम का एक ही काम बचता है हमारे लिए कि ग्रैंड लीग में हमारी टीम में शामिल हो जाए, क्योंकि स्मॉल लीग में मैं इन्हें अपनी टीम में नहीं ले पाऊंगा। रीजन इसका सिंपल सा मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि लगातार भाई फ्लॉप हो रहे, बीच बीच में आके एक आधे मैच में परफॉर्मेंस दे रहे हैं, तो ऐसे प्लेयर्स को स्मॉल लीग में लेना काफी रिस्की हो जाएगा। एम तेंजा की बात करें तो इन्हें भी भाई लास्ट मैच में देखिए सब ड्रॉप करके आए थे, मैंने आपको क्लियरली बोला था कि आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, दो टच पॉइंट चार टैकल बेहतरीन तरीके से भाई यहाँ पर हमें पॉइंट्स देखे गया। और जो हमारे वीसी थे बेहतरीन परफॉर्मेंस इन्होंने भी इस मैच में नहीं भाई, इसमें सब्सटीट्यूट के तौर पर था, इससे पहले वाले मैच में जहां पर इसने परफॉर्मेंस की थी starting 7 के बेस पर, तो यहाँ पर आप देखिए इन्होंने हमें बेहतरीन विनिंग करवाई थी। और आज के मैच में अगर starting 7 में रहेगा तो 100% मैं इन्हें अपनी टीम में लेकर चलूंगा, अगर सब्सटीट्यूट लिस्ट में रहेगा तो ईजिली ड्रॉप करके चलेंगे, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। आर ससक मैटे की बात करें, अगेन एक बहुत ही शानदार प्लेयर है, रेडिंग बेहतरीन तरीके से कर रहा है और भाई टीम का सबसे कामयाब प्लेयर है इस सीजन का, तो आप इसे अपनी टीम में 101% लेकर चलिएगा। बात कर लेते हैं सामने वाली टीम की शार्क्स कबड्डी जायंट्स की, तो इनकी तरफ से यहाँ पर एम बिनकोता दिखेंगे, जो लास्ट मैच में भाई देखिए इनका सिलेक्शन देखिए, लास्ट मैच में 92% आपके भाई ने क्लियरली ड्रॉप किया था और यहाँ पर आप देख सकते हो अड़तालीस पॉइंट इन्होंने हमें दिए थे। क्रेडिट इशू था लास्ट मैच में, तो इनको सभी मतलब लेकर गए थे और इनकी जगह पर सभी यहाँ पर जो है ना मतलब किसी और प्लेयर को ड्रॉप करके गए थे, लेकिन आपके भाई ने इसे ड्रॉप किया और इजीली विन कर गए, ठीक है। यहाँ पर अगर बात करें ई बुसुलवा की, तो जीएल मिनी जीएल में इंपॉर्टेंट रहे। जैन अमुतैते की बात करें तो लास्ट मैच भाई आप देखो बंदे का 10 टैकल करके आए, बहुत ही शानदार प्लेयर है, जरूर से आप इन्हें अपनी टीम में रख सकते हो। इवन भाई आप इन्हें अपनी ग्रैंड लीग की टीम में सीवीसी भी बना सकते हो, ठीक है। अगर बात करें ऑलराउंडर सेक्शन में तो लास्ट मैच में एम वेंडेका की परफॉर्मेंस भाई आप परफॉर्मेंस मतलब क्या ही बताएं, बारह टैकल किए बंदे ने, चार टच पॉइंट मतलब बोनस किए, आठ पॉइंट वहां से मिले, इसके अलावा तेरह टच पॉइंट निकाले, एक सौ चार पॉइंट वहां से, टोटल चार सौ दस पॉइंट, मतलब कमाल ही कर दिया कल बंदे ने, एन किगोजी की बात करें तो इन्होंने भी अच्छी परफॉर्मेंस दी थी, आप देख सकते हो रेडिंग में बंदे ने सत्रह पॉइंट निकाल कर दिए थे जो कि काफी अच्छे। ओ तुमुसमे की बात करें ठीक ठाक परफॉर्मेंस थी, जीएल मिनी जीएल में जरूर से ट्राई कीजिएगा। इसके अलावा सेंतोंको की बात करें तो मैंने क्लियरली आपको एक चीज बोली थी कि अगर ये बंदा खेलता है ना तो रोटेशन में ग्रैंड लीग में ट्राई कीजिएगा। रोटेशन का मतलब कि देखिए एन किगोजी मस्ट पिक था, एम इसके अलावा एम वेंडे का मस्ट पिक था। यहाँ से ओ तुमुसिमे और ई सेंटोंगो, मैंने ये बोला था कि एक में आप ओ तुमुसिमे को रखिएगा और एक में भाई ई सेंटोंगो को। अब जिसने रखा होगा उसकी परफॉर्मेंस भाई अलग ही लेवल पर गई होगी जीएल में, ठीक है। अब अगर बात करें भाई यहाँ से आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन से रहेंगे और टीम में कौन से प्लेयर रहेंगे उनकी भी बात कर लेते हैं, लेकिन उन सबसे पहले मेरे भाई आपको सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, क्योंकि जो भी भाई फाइनल अपडेट होगी, फाइनल टीम होगी दोस्त, वो आपको मिलेगी टेलीग्राम चैनल पर। अब आप बोलोगे भाई ज्वाइन कैसे करना है, तो भाई लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में और इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। तो अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिएगा। यहाँ पर अगर बात करें, अगर बाई चांस लिंक वर्क ना करे तो आप सीधा सर्च भी कर सकते हो, लेकिन सर्च करने से पहले भाई आप ये जरूर देख लेना कि आप बिल्कुल सही चैनल पर जा रहे हो या गलत चैनल पर। जो टॉप पर आपको चैनल दिख रहा है ये हमारा एकमात्र चैनल है। अभी करंटली अगर बात करें तो 12,200 मेंबर्स की फैमिली हमारी कंप्लीट हो चुकी है। नीचे जो ये चैनल दिख रहा है ये फेक चैनल है, हमारे नाम से फेक चैनल बनाया गया है। और यहाँ पर अगर बात करें तो आप देख सकते हो यहाँ पर भाई हमारा एकमात्र ओरिजिनल चैनल आपको ऊपर दिख रहा है। अब अगर बात करें भाई टीम की, तो चलिए टीम भी मैं आपको बना के अब जल्दी से दिखा देता हूँ। तो यहाँ से अगर बात करें तो सबसे पहले डिफेंस सेक्शन की बात करेंगे तो आई निगरबानो को आप अपनी टीम में रखिएगा अगर starting 7 में होता है तो, अभी के लिए मैं नहीं रख रहा हूं। एम बिनकोता हमारी टीम में रहेंगे। इसके अलावा आर तुमुसुजा को जीएल मिनी जीएल में ट्राई कीजिएगा, स्मॉल लीग में ट्राई मत कीजिएगा। नीचे जे नामुतेते मस्ट पिक और इसके अलावा भाई किम्बु किम्बुगवे आपके लिए मस्ट पिक रहेगा। बात कर लेते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में, तो यहाँ पर एम वेंडे का मस्ट पिक, इसके अलावा भाई एम तेन्या को आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो, बट मेरी टीम में है ना इनकी जगह अभी के लिए एक कीजा की बनेगी, ठीक है। वही अगर बात करें तो यहाँ से भाई आप अपनी टीम में आर ससक मैटे को रख सकते हो, एन किगोजी को। और अगर मान लो यहाँ से एक कीजा या फिर एम तेन्या दोनों नहीं खेलते, या फिर यहाँ से अगर खेल जाता आई निगरबानो तो जे नमुतेते की जगह आई निगरबानो को ट्राई कर लीजिएगा, या फिर यहाँ से किसी जैसे एम वेंडेका को तो ड्रॉप करना नहीं है, एम तेना या फिर एक कीजा की जगह पर आप ऑलराउंडर सेक्शन से सॉरी डिफेंस सेक्शन से आई निगरबानो को ले लीजिएगा। तो जो भी हमारी फाइनल अपडेट होगी ना वो आपको आफ्टर लाइनअप्स में टेलीग्राम पर दे दूंगा। अभी के लिए कैप्टनसी है ना वो मैं एम वेंडेका को दे रहा हूँ। वीसी की अगर बात करें ना तो वीसी भाई मैं आर ससक मैटे को दे रहा हूँ। बाकी अगर आपको सेफ जाना है तो मतलब थोड़ा डिफरेंशियल जाना है तो आप यहाँ से भाई एन किगोजी को भी अपनी टीम में एज ए वीसी लेकर जा सकते हो। टीम के प्रीव्यू की भी बात करनी जरूरी है, तो टीम प्रीव्यू आप देख सकते हो ऑलमोस्ट फाइनल टीम है स्मॉल लीग के लिए। अगर कोई प्लेयर नहीं खेलता या कुछ भी अगर चेंजमेंट करना हुआ तो डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन टेलीग्राम पर दी जाएगी। प्लस छह ग्रैंड लीग की टीम आपके लिए वेट करेंगी भाई टेलीग्राम पर। अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को एंड तक देखने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद। बाकी मैं मिलता हूं आपसे मैच टाइम पर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।